अपने उद्बोधन के लिए पदा रहें जैजे स्री राम जैजे स्री राम अवदपुरी सोहई एभाथी प्रभु मिलन आई जनुराती अवदपुरी इस प्रकार सोवित हो रही है मानो प्रभु से मिलने आई हो आज देश के सश्षी प्रधान मंत्री आदनिय सी नरिंद्र मोदी जी का अयोध्या में आगमन होकर के नए भारत के एक नए अयोध्या का वह स्वयम लोकारपन करने के लिए आये है बायो बेनो इस औसर पर आप सब की ओर से उत्तर प्रदेश वासियों की ओर से और देश और दुनिया भर के रामभक्तों की ओर से मैं आदनिय प्रधान मंत्री जी का हिर्दे से स्वागत करता हूँ मंजपर उपस्तेत आदनिय प्रधान मंत्री जी प्रदेश की मान्य राज्यपाल आदनिया स्रीमती आनंदी वेन पटेल जी केंद्रिय रेल मंत्री मान्य सी अस्वनी भैष्णों जी केंद्रिय नागरिक उड्डियन और इस्ताथ मंत्राले के मंत्री मान्य सी जोटरादित्य सिंधिया जी जनरल वीके सिंग जी उत्तर प्रदेश सरकार में मेरे सयोगी उपमुख्य मंत्री तुए सी केशो प्रशाद मोर्या जी सी प्रदेश पाठक जी मंत्री मंडल के मेरे सवी सयोगी गाण यहां के मान्य सांसर सी लल्लू सिंग जे अन्य सवी सम्मानित जन प्रतनिदीगान और उपस्तित भाईयों और बहनों अवद पुरूई प्रभु आवत जानी भाई सकल सोभा के खानी प्रभु आ रहे हैं और 22 जनवरी को आदनिय प्रधान मंत्री जी के ही करकमलों से प्रभु अपने भब्य मंदिर में दिराजमान हो रहे हैं भाईयों बेनों 500 वर्सों का अंतजार समाप्त होने जा रहा है प्रभु के आगमन के पहले प्रणान मंत्री जी का संकल्ब ठाना अयोध्या को दुनिया की सुन्दर्तम नगरी की रूप में स्थापित करेंगे और भायों बेनों आज आपने देखा होगा जिस भव्यता के साथ प्रणान मंत्री जी का स्वागत अयोध्या वाश्यों ने किया है एक नए भारत की नए अयोध्या का दर्सनम सब को कराता है अयोध्या बेहत्रीन फोर लेन सिक्स लेन और एट लेन की कनेक्टिविटी रोड कनेक्टिविटी से रोड मार्ग से जुड़ा है इसका अधगाटन प्रणान मंत्री जी के करकमलों से भी होने जा रहा है रेल की बेहत्रीन सुविधा अयोध्या से नए रेलवे स्टेशन के साथ साथ बंदे भारत तेन का सुभारंब और दो नई ट्रेन अम्रित भारत के नाम पर आधणिय प्रणान मंत्री जी ने अयोध्या को सीता मनी से प्रवराम की जनम भूमी से माता सीता के प्रगटी करण के अस्तल पर जोड़ने के लिए इस वेलिय की कारिकरम को भी आज सुभारंब किया है और साथ साथ वगमार राम तो त्रेता में पुस्पग विमान से अयोध्या आये होंगे आध प्रणान मंत्री जी ने इंटरनेशनल एरपोर्ट का उपहार भी अयोध्या वास्यों को दे दिया है इसका उद्गाटन करके प्रणान मंत्री जी यहाँ पर आये है अध्रपरदेश के विकास और अयोध्या के विकास से जुड़ेवे हजारो करोड की इन प्रयोचनाओं के लिए मैं अध्रपरदेश वास्यों की और से अधनिय प्रणान मंत्री जी का हिर Damon से आभ़ार विक्त करता हों उनका स्वागत करता हों अभिनन दन करता हों वयोबेनो ये वही अयोध्या है जहां का नाम लेने में लोग संकोच करते थे आने की बात तो दूर एक निया रिकॉड भी बन गया है अयोध्यां आने वाले सबसे अधिक समय तक आने वाले और सबसे अधिक बार आने वाले प्रढान मंत्री में भी मोदी जी का नाम आ गया है हर एक उसर पर जो उत्तर प्रदेश को अयोध्या जैसे बिरास्त से जुड़ीवी नगरियों को एक नई पैचान दिला सकें वाँ मोधी जी के करण संभव हो पाया है भायों बेनों और इसलिए आज जब प्रधान मंत्री जी 22 जन्वरी के पहले विकास से जुड़ीवी, इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़ीवी, कनेक्टिविटी से जुड़ीवी अयोध्या को बेहतरी इन सुविधाओं से युक्त, इन सभी सुविधाओं से संपन कर रहे है तो इस कारिक्रम में हम सब का ये दाहित तो बनता है कि हम प्रधान मंत्री जी का हिर्दे से स्वागत करें, अभिनंदन करें और मैं इस बात के लिए भी प्रधान मंत्री जी का हिर्दे से आभार बेक्त करता हूँ प्रभु राम से इस लोग का मिलन कराने वाले तरकाल, दरसी, रिसी, मौरसी, बालमी की जी के नाम पर इस अंतराश्टी हवाई अड़े का नाम प्रधान मंत्री जी ने किया है इसी मौरसी बालमी की हैं, उनके नाम से इस अंतराश्टीय एरपोर्ट का नाम करण भारत के अंदर, भारत की परंपरा पर, भारत की विरासक पर गौरव की अनभूती करने वाले हर नागरिक को गौरव की अनभूती कराने वाला यह चछण होगा मैं आज की सौसर पर आधने प्रधान मंत्री जी का मंचासिन अपने सभी आगत अतितियों का और आप सभी का हिर्दे से स्वागत और अविनंदन करते वे आगामी समय के लिए हम सब अपने दाहितों का निर्वहन करने की तैयारी कर पाएंगे अयोद्या में 22 जनवरी के बाद अयोद्या को अतिति देवो भवा का एक नया और बहुत देश और दुनिया को कराना है और इसके लिए हम सब पूरी तैयारी के साथ 22 जनवरी के एक कारिकरम में अतितियों के स्वागत के लिए उसी तत्वरता से इसी जोस खरोस के साथ हम कारिकर पाएंगे इस अबिस्वाज के साथ मैं एक बार फिर से आप सब की ओर से प्रदेश वासियों की ओर से सभी राम भक्तों की ओर से आदनिय प्रधान मंत्री जी का हिर्देश स्वागत और अभिनंदन करता हूँ धन्यबाद जैहिन